नमस्कार, Punjab Kesari देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ गीतांजलि। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एमके स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन के बयान पर राजनीति गर्मा गई है। इसको लेकर देश के अलग अलग नेताओं के बयान आ चुके हैं। इस बीच बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने भी उदयनिधि स्टालिन के सनातन धर्म पर दिए गए बयान पर प्रतिक्रिया व्यक्त की है। उन्होंने उदयनिधि के साथ साथ कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर भी निशाना साधा। उन्होंने उदयनिधि स्टालिन राहुल गांधी के चेले हैं, वो माफी क्यों मांगेंगे, वो तो राजा हैं। 130 करोड़ भारतीयों ने इस तथ्य को समझ लिया है कि उदयनिधि स्टालिन विपक्षी इंडिया गठबंधन के प्रवक्ता हैं। बता दें कि उदयनिधि स्टालिन के इस विवादित बयान पर बीजेपी ने सख्ती दिखाई है और कई नेताओं ने उदयनिधि के साथ साथ विपक्षी गठबंधन पर भी निशाना साधा है। बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने भी सनातन धर्म पर दिए उनके बयान की निंदा की। कहा, दो दिन हो गए लेकिन दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, जिन्होंने उनके साथ गठबंधन बनाया है, उनका कोई बयान नहीं आया है। अरविंद केजरीवाल ने किसी भी तरह का कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया और न ही विरोध किया है। Ravi Shankar Prasad ने इंडिया गठबंधन पर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने कहा, बयान की निंदा करते हुए उसे शर्मनाक बताया। कहा कि राहुल गांधी चुप क्यों हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे, नीतीश कुमार, ममता बनर्जी चुप आखिर क्यों हैं? क्या आप वोट के लिए हिंदुओं की भावनाओं से खेल रहे हैं? उदयनिधि के बयान पर राजनीति गर्मा गई है और कई राजनीतिक दलों की प्रतिक्रिया भी सामने आई है, जहां हर कोई उदयनिधि के बयान पर निशाना साध रहा है कि आखिर उन्होंने कैसे सनातन धर्म के खिलाफ बोल दिया है।